राइट, नेक्स्ट सवाल है 2016 का। Question says refrigerator works between 4 degree and 30 degree centigrade. It is required to remove 600 calories of heat every second in order to keep the temperature of uh, refrigeration uh, space constant. सवाल ये है कि पावर रिक्वायर्ड uh, वो कितनी होगी हमें बताना है, और हमें कहा गया है कि एक कैलोरी को हम 4.2 जूल्स ले सकते हैं, ठीक है, और अपने को चार ऑप्शन दे रखे हैं। नाउ ये बात अपने को पता है कि हम जो बीटा लिखते हैं, बीटा उसे हम लिखते हैं Q2 डिवाइडेड बाय ये आएगा आपका Q1 माइनस Q2, और टेम्परेचर की टर्म में इसी को T2, T1 माइनस T2 ये लिखते हैं, और ये actual value QC by W भी होती है। नाउ इस केस में अपने को टेम्परेचर दे रखा है तो T1 और T2 जो हैं वो आपके हो गए, आपकी बीटा की जो वैल्यू आ जाएगी T2 है अपना 4 डिग्री सेंटीग्रेड, यानी कि 4 डिवाइड बाय 273 डिवाइडेड बाय इन दोनों के बीच का डिफरेंस, दोनों के बीच का डिफरेंस 30 माइनस सेवन हो जाएगा। सो ये सॉरी 30 माइनस कितना 4 दिया हुआ है, माइनस फोर ये हो जाएगा, आ, दोनों का 273 कैंसिल हो जाएगा। सो इसकी वैल्यू हो गई 277 डिवाइडेड बाय 26, ये वैल्यू आपके बीटा की वैल्यू आ गई। नाउ इसी केस में हमें बीटा जो दिया हुआ है ये अपना Q C by W भी होएगा, विच इम्प्लाइज, और इसकी value Q C by W भी होएगी, विच इम्प्लाइज आपका W, उसको हम लिख सकते हैं Q C by beta. Q C जो है सवाल में वो अपने को यहाँ पे दे रखा है 600 कैलोरीज पर सेकेंड, और इसी को अगर हम क्यू सी की वैल्यू पर सेकेंड में डालेंगे तो एक्चुअली पावर हो जाएगी। तो यहाँ पे अपना डिवाइड बाय टाइम कर देंगे, इसको भी हमने टाइम पे किया हुआ है तो अपनी ये पावर रिप्रेजेंट कर देगा ये, तो अपनी रिक्वायर्ड पावर हो जाएगी क्यू सी ये हो गया अपना 600 कैलोरी पर सेकेंड है। अब इस कैलोरी को कन्वर्ट करने के लिए एसआई यूनिट में हमें 4.2 से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, डिवाइडेड बाय बीटा, बीटा आ जाएगा आपका, ये हो जाएगा 277 और ऊपर चला गया 26। नाउ इसको अब हमें कैलकुलेट करना पड़ेगा। अगेन मैं हमेशा से कहता हूँ कि आपको इस सवालों की पहचान होनी चाहिए, कौन सा आपका टाइम खाएंगे कौन सा नहीं। यहाँ पे इसकी कैलकुलेट करके वैल्यू हमें निकालनी पड़ेगी, और इसको जब हम कैलकुलेट करेंगे तो इसकी जो पावर की अपनी वैल्यू आ जाएगी वो आ जाएगी लगभग 236.5 वॉट। राइट, ठीक है, so that would be our right answer. So based on this हम कह सकते हैं कि option number A 236.5 watt would be the right answer.